हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, Haryana CET GROUP D POST PREFERENCE के लिए आपके कॉमन कैडर के अंदर जो डिपार्टमेंट हैं उसके अलावा 21 प्रकार के ऐसे बोर्ड, एजेंसी और निगम हैं जिनको आपको प्रेफरेंस में देना है। तो बहुत सारे लोग, बहुत सारे बच्चे इनसे अपरिचित होंगे कि इनकी ब्रांचेज कहाँ कहाँ है, Headquarter कहाँ है, अगर इनमें आप ग्रुप, ग्रुप डी में लगते हैं तो ड्यूटी कहाँ लगेगी। तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि बोर्ड, निगम और एजेंसी की Headquarter कहाँ पे है और किस बोर्ड का, अ, जो ब्रांचेज हैं वो कहाँ कहाँ पे हैं। तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखना, क्योंकि प्रेफरेंस देने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो और आपका जो नंबर है कहाँ पे आएगा और आपकी ड्यूटी कहाँ पे लग सकती है। ठीक है, तो ये जानकारी आपके पास होना चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट को पाने के लिए हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए सीधा चलते हैं पोस्ट प्रेफरेंस की ओर, मतलब कौन सा डिपार्टमेंट कहाँ पे Headquarter है, कहाँ पे ब्रांचेज है। तो दोस्तों, सबसे पहला जो डिपार्टमेंट है वो है आपका Haryana agro industry corporation limited, HAIC। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ। जहाँ जहाँ दोस्तों इनका Headquarter, जहाँ पे ब्रांच लिखी हुई है वहीं पे आपकी ड्यूटी लगेगी। ठीक है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो इतना डिटेल से आपको किसी ने नहीं बताया होगा, तो थोड़ा डिटेल से बताने की कोशिश हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो Headquarter आपको मैं यहाँ पे बार बार पेन नहीं यूज़ करूँगा, ब्रश यूज़ नहीं करूँगा, आपको वर्बली आपको बताऊँगा। तो Headquarter इसका पंचकुला में है। इसके अलावा अम्बाला सिटी, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल, जींद, पानीपत, सोनीपत, रोहतक, गुड़गांव, हिसार, सिरसा, ठीक है, सिरसा आपको दिख रहा होगा, भिवानी में है, पलवल में है, नारनौल में भी है। ठीक है, तो जो कल एक बच्चा यूट्यूब पे वीडियो में पूछ रहा था, तो नारनौल में भी है, रेवाड़ी में इसकी ब्रांच है। ठीक है, आप देख सकते हो कहाँ कहाँ पे है, फतेहाबाद में इसकी ब्रांचेज हैं। ठीक है दोस्तों, Haryana agro industrial corporation HAIC की आपको ब्रांचेज मैंने दिखा दी हैं। अगर आप इन डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो और चाहते हो कि बोर्ड में काम करें, आप बोर्ड में लगो, तो आप इसको प्रेफरेंस में रख सकते हो और नज़दीकी आपकी ड्यूटी लग जाएगी। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। नंबर 2 पे हमारा है Haryana backward class and economical weaker section Kalyan Nigam. ठीक है दोस्तों, तो इसकी केवल Headquarter है, ये चंडीगढ़ सेक्टर 22 में इसका Headquarter है और ये सैटरडे संडे को ऑफ रहता है दोस्तों। तो जिन बच्चों को ऑफिशियली मतलब, अ, वीकली ऑफ चाहिए तो वो इसमें जा सकते हैं। ठीक है भाई, तो ये आप देख सकते हो सेक्टर 22 चंडीगढ़, यहाँ पे इसका Headquarter है और वहीं पे आपकी ड्यूटी लगेगी, ठीक है। नंबर तीन पे आते हैं board of school education Haryana, ठीक है। कॉमन कैडर के अलावा बता रहा हूँ तो नंबर तीन इसलिए बोल रहा हूँ, जो आपकी लिस्ट में नंबर चार है, ठीक है। तो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन आप जानते हैं कहाँ पर है इसकी ब्रांच, भिवानी में है और वहीं पे इसकी Headquarter है। तो अगर आप board of school education Haryana में प्रेफरेंस दोगे तो आपकी भिवानी में ही ड्यूटी लगेगी। तो जो बच्चे भिवानी के आसपास के हैं इसको प्रेफरेंस में रख सकते हैं, प्रमोशन भी अच्छा रहता है। और आप यहाँ पे देखोगे सैटरडे संडे को ये ऑफ रहता है, तो वो बच्चे जो भिवानी के आसपास के हैं नौ से पाँच तक आपकी ड्यूटी लगेगी, शनिवार एतवार को ये ऑफ रहेगा। इसके अलावा जो आर एच जी एच आती है, छुट्टी आती है, उसमें भी इसमें छुट्टी रहती है दोस्तों। बात करें नंबर पाँच पे तो Haryana dairy development corporation federation दोस्तों। तो इसमें क्या होता है कि डेयरी का मतलब क्या है कि जहां पे विट्टा, आपने नाम सुना होगा, विट्टा का एक दूध आता है, तो जहां पे इसके मिल्क प्लांट है वहीं पे आपकी ड्यूटी लगेगी, ठीक है। तो मिल्क प्लांट यहाँ पे जींद में है, इसके अलावा अंबाला में है, रोहतक में है, और इसके अलावा दोस्तों बल्लभगढ़ में है, सिरसा में है, कुरुक्षेत्र में भी इसकी एक लिक्विड मिल्क है, ब्रांच है। तो जो बच्चे इन डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वो इसको प्रेफरेंस दे सकते हैं, नज़दीक में ही आपकी ड्यूटी लग जाएगी। वैसे ग्रुप डी की नौकरी कहीं कर लो, सेम सी है दोस्तों, है ना। तो इस बात का दिमाग में रखिए कि ऐसा नहीं कि भैया ग्रुप डी में वहाँ जाओगे तो कुछ अलग काम, ग्रुप डी का मतलब ग्रुप डी ही है, कहीं चले जाओ वही पीएन चौकीदार वही जॉब है। अगला है दोस्तों लेबर डिपार्टमेंट हरियाणा, तो इसका Headquarter देख सकते हैं और यहीं पे आपकी ड्यूटी लगेगी, ठीक है। तो इसके Headquarter में आपको दिखाऊंगा, नीचे कॉर्नर में है लेफ्ट में, आपको यहाँ दिख रहा होगा, यहाँ पे लेबर डिपार्टमेंट हरियाणा सेक्टर सत्रह चंडीगढ़, और ये सेक्टर चार पंचकुला में भी इसका बोर्ड है, ठीक है। इसके अलावा आप ये हेल्पलाइन नंबर वगैरह दे रखी है, इसकी ब्रांचेज नहीं है। तो इसका अगर आप लेबर डिपार्टमेंट में जाते हो, हरियाणा लेबर वेलफेयर बोर्ड में जाओगे तो आपकी ड्यूटी पंचकुला या चंडीगढ़ में ही लगेगी, इसके अलावा कहीं आपको ड्यूटी का मौका नहीं मिलेगा, पूरी सर्विस आपकी यहीं रहेगी। तो इस बात का ध्यान रखिए। अगला है Haryana renewable energy development agency, HAREDA जिसको कहते हैं। तो हरेडा की बहुत सारी ब्रांच है दोस्तों, यहाँ पे पंचकुला में देख सकते हो और दूसरा हिसार में, तीसरा न्यू दिल्ली में है, ये इंडियन रिन्यूएबल का है, तो आगे ऑल इंडिया की है ये। तो हरियाणा में इसकी दो ब्रांच हैं, पहली है हिसार, दूसरा है यहाँ पे पंचकुला, ठीक है भाई। तो ये आप देख सकते हो नौ बजे से लेके पाँच बजे तक इसमें ड्यूटी रहती है, सैटरडे संडे को ये भी ऑफ रहता है। अगला है हमारा Haryana seeds development corporation limited, number आठ पे जो आपने देखा है, तो इसका Headquarter दोस्तों पंचकुला में है, ये भी सैटरडे संडे को ऑफ रहता है, ठीक है भाई। नौ बजे इसका ऑफिस खुलता है और पाँच बजे इसका बंद रह जाता है। इसके अलावा हिसार में इसकी ब्रांच है, पटौदी में इसकी ब्रांच है, नूंह हरियाणा में इसकी ब्रांच है, यमुनानगर में है, सिरसा में है, ठीक है भाई। इसके अलावा और देख लेते हैं, यमुनानगर में इसकी ब्रांच है, सिरसा में भी है, कुरुक्षेत्र में है, हिसार में है, और ये है पहुना, ठीक है, ये टेम्प्रोरी अभी क्लोज कर दी गई है ये ब्रांच, तो इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे पुहना है, ये रेवाड़ी कहाँ पड़ता है मेरे को पता नहीं है, तो ये टेम्परेरी क्लोज है। बाकी ये ब्रांचेज चल रही हैं, सुबह नौ से पाँच बजे तक इसमें ड्यूटी रहती है। और ये ब्रांचेज मैंने दिखा दी, आप वीडियो को थोड़ा रिवर्स करके स्लो करके भी देख सकते हो अगर आपको आराम से देखना है। अगर मैं आराम से बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। आइए आगे देखते हैं। अगला है दोस्तों नंबर नौ पे हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण। ठीक है, हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण, जैसे पहले जो हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट बोर्ड था, जो हुड्डा था, उसका नाम बदल के हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण कर दिया है। तो इसका जो Headquarter दोस्तों पंचकुला में है, गुड़गांव में भी इसका बोर्ड है, पंचकुला और अंबाला में भी है हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण सेक्टर आठ अंबाला। इसके अलावा करनाल में भी है और है ना, इसके अलावा ब्रांच नहीं है दोस्तों। ठीक है, अगला है Haryana state electronics development corporation, Hartron जिसको कहते हैं, Haryana state electronics development corporation limited, Hartron. तो इसका दोस्तों Headquarter चंडीगढ़ में है। ठीक है, और इसकी कुछ ब्रांचेज भी हैं हरियाणा में, मेरे ख्याल से गुड़गांव में भी है। तो देखते हैं कहाँ कहाँ पे है। पंचकुला में है दोस्तों, कैथल में है, पंचकुला कैथल में दो ब्रांचेज यहाँ पे दिखा रखी है। ठीक है, तो यहीं पे आपकी ड्यूटी लगेगी दोस्तों। अगला है Haryana state federation of cooperative sugar mill limited. ठीक है, तो शुगर मिल वाले जो कुछ भाई पूछ रहे थे, Headquarter इसका किसमें है दोस्तों? Headquarter पंचकुला में है, टेम्परेरी क्लोज, अभी ऑफिस खुलेगा कल। ठीक है, दस से लेकर चार बजे तक इसमें ड्यूटी रहती है, दस से चार अभी टाइम है, सैटरडे संडे को ये भी ऑफ रहता है। अब इसके अलावा आप जानते हैं कि शुगर मिल भैया आपकी पानीपत में भी है, रोहतक में भी है, the Haryana cooperative sugar mill limited Rohtak, Karnal cooperative sugar mill Karnal, Sonipat में है, शाहबाद कुरुक्षेत्र आपने देखा होगा, जींद में भी इसकी एक ब्रांच है दोस्तों। ठीक है, पलवल में भी इसकी ब्रांच है, महम रोहतक में भी इसकी ब्रांच है, कैथल में ब्रांच है, गुआना में भी है, असंध में भी है। ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कहाँ कहाँ पे इनकी ब्रांच है। तो शुगर मिल की ब्रांचेज मैंने आपको दिखा दी हैं और यहीं पे आपका ड्यूटी लगेगी दोस्तों, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगला दोस्तों Haryana state pollution control board, जो नंबर बारह पे वहां पे है, तो पंचकुला Headquarter, इसके अलावा धारूहेड़ा में इसकी ब्रांच है। पंचकुला Headquarter वहां भी आपकी ड्यूटी लग सकती है और धारूहेड़ा में भी आपकी ड्यूटी लग सकती है। तो ये बोर्ड है Haryana state pollution control board, Dharuhera और आपका पंचकुला। अगला दोस्तों Haryana state pollution control board, ये आपको मैंने दिखा दिया है, कुछ स्क्रीनशॉट ज़्यादा हो गए हैं। यहाँ पे दोस्तों अन्य ब्रांच भी है इसकी पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की, बहादुरगढ़ में है, सोनीपत में है, पानीपत में है, गुड़गांव में है। ठीक है भाई, तो यहाँ पे आपकी ड्यूटी लगेगी। कुछ स्क्रीनशॉट थोड़े से ज़्यादा ले लिए हैं। ठीक है, पलवल में भी है, कुरुक्षेत्र में भी है, ठीक है भाई, लगभग भिवानी में भी है, तो ये थोड़ी भिवानी, इसके अलावा कैथल में भी है, रोहतक में भी है दोस्तों, नौ बजे खुलती है पाँच बजे तक। सोनीपत में भी है, बहादुर रोड में भी है, सभी डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो इसको देखना है कहाँ कहाँ पे है, उसी हिसाब से आपको प्रेफरेंस देना है। अगला है दोस्तों हरियाणा महिला विकास निगम शाखा, है ना, Haryana women development corporation Panchkula. तो इसकी शाखाएं कहाँ कहाँ है दोस्तों? भिवानी में है, ठीक है, आपको एड्रेस भी नजर आ रहा होगा, फरीदाबाद में है, पलवल में है, फतेहाबाद में भी इसकी है ब्रांच, गुड़गांव में भी है। तो जहां पे इनकी ब्रांच है ना दोस्तों, वहीं पे आपकी ड्यूटी लगेगी। अगला है हाउसिंग बोर्ड हरियाणा। तो दोस्तों हाउसिंग बोर्ड हरियाणा की Headquarter तो आपको पता है पंचकुला में है, लेकिन इसकी ब्रांचेज हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपको मिल जाएंगी। तो 22 डिस्ट्रिक्ट में हर डिस्ट्रिक्ट में इसकी ब्रांचेज हैं, तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपको जॉब मिलेगी। तो ये बहुत बढ़िया है। जो ऑल इंडिया की पूछ रहे थे, तो ये आपकी हर डिस्ट्रिक्ट में, रेवाड़ी में भी है, ठीक है दोस्तों, रोहतक में भी है, पलवल में, गुड़गांव में, ठीक है, बहुत सारी ब्रांचेज इसकी हाउसिंग बोर्ड। तो इसको आप थोड़ा देख लेना है ना, मतलब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे तो इसका मैंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है, ये आपका मैं गूगल से बता रहा हूँ। अगला है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन। तो आप जानते हैं ये कहाँ है दोस्तों, पंचकुला में है, तो पंचकुला में ही आपकी ड्यूटी लगेगी इसमें, अगर आप इसको प्रेफरेंस रखते हो। अगला है कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड दोस्तों। तो कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड का हेड ऑफिस थानेसर कुरुक्षेत्र में है, इसकी कोई ब्रांचेज नहीं है, तो वहीं पे आपकी ड्यूटी लगेगी। नौ बजे से लेके पाँच बजे तक ये ऑन रहेगा और सैटरडे संडे को ये ऑफ रहता है दोस्तों, ठीक है। अगला है दोस्तों आपका यहाँ पे police housing board, police housing corporation. तो इसकी जो ब्रांचेज हैं दोस्तों वहीं पे है जहां पे पुलिस कमिश्नर है। गुड़गांव में है इसकी, पंचकुला में है, रेवाड़ी, रोहतक, ठीक है, चार डिस्ट्रिक्ट में इसकी ब्रांच है, गुड़गांव, पंचकुला, रेवाड़ी, रोहतक, ठीक है। पुलिस हाउसिंग कॉर्पोरेशन क्या है दोस्तों, जैसे सुनारिया जेल के अंदर पुलिस लाइन है, पुलिस के लिए खाना वगैरह बनाना होता है, तो वो चीजें हैं ये दोस्तों, ठीक है। तो पुलिस हाउसिंग कॉर्पोरेशन वही है, तो इसकी ब्रांचेज गुड़गांव, पंचकुला, रेवाड़ी, रोहतक। अगला देखते हैं दोस्तों, ठीक है, ये आप देख सकते हो ये क्या काम कर सकता है। PW department from the current year we working the repair the various building of police department. Police department की जो बिल्डिंग वगैरह होती है उनको सुधारने का काम ये करते हैं, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक से भरिएगा। अगला है दोस्तों रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी, है ना, रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी, ठीक है भाई। तो रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी की ब्रांचेज पंचकुला में Headquarter है, गुड़गांव में इसकी ब्रांच है, इसके अलावा हिसार में इसकी ब्रांच है, अंबाला में इसकी ब्रांच है, करनाल में भी है, और एक ऑल इंडिया बेस पे न्यू दिल्ली में भी है, ठीक है भाई। इसके अलावा कैथल में है, डालियावास हरियाणा में डालियावास भी है कहीं, भिवानी में इसकी ब्रांच है, सोनीपत में इसकी ब्रांच है, और ये गहरी सराय नाम दाकड़ हरियाणा में भी है, पाँच बजे बंद हो जाती है दोस्तों, ओपन पाँच बजे ओपन हो जाएगी। कई जगह ये देखो करनाल में नौ बजे ओपन होगी, ठीक है भाई। तो इसकी ब्रांचेज काफ़ी हैं, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो। Haryana institute of public administration Panchkula, ठीक है, Haryana institute of public administration branch जो है इसकी जो ब्रांचेज हैं दोस्तों आपकी, एक यहाँ पे रह गया दोस्तों एससी वाला, SC finance and development corporation की जो ब्रांच है वो Headquarter पंचकुला में है। ये हमारा अगला हो गया Haryana institute of public administration जो आपकी लिस्ट में 21 नंबर पे है। तो इसकी ब्रांचेज आपकी यहाँ पे Headquarter कहाँ है दोस्तों, यहाँ पे देख लेते हैं एक बार। तो Headquarter इसका दोस्तों गुड़गांव में है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो गुड़गांव में है। इसके अलावा दोस्तों इसका गुड़गांव में दूसरी ब्रांच है हाईपाई कहाँ पे भैया, सेक्टर छिहत्तर, इसको थोड़ा देख लेना। अगला Haryana state agriculture marketing board, तो इसका जो Headquarter है दोस्तों ये आपका पंचकुला सेक्टर छः में है, नौ से पाँच तक ड्यूटी, सैटरडे संडे को ऑफ रहता है, ठीक है भाई। तो ये आपकी ब्रांचेज थी, ठीक है। एक आपका एससी फाइनेंस का रहेगा था वो पंचकुला में है। स्टेट सीड्स है ना, बीस number state seed certification agency, तो उसका Headquarter भी आपका कहाँ है, पंचकुला में ही है। तो ये 22 के 22 जो आपको है ना कॉमन कैडर को छोड़कर जो बाकी 21 डिपार्टमेंट है, जो बोर्ड है और जो निगम है, उनके Headquarter और ब्रांचेज मैंने बता दिए हैं। तो जो भी कैंडिडेट जिस ब्रांच के या जिस Headquarter के नज़दीक है वही उसको प्रेफरेंस में दे, ताकि आपको वो जॉब अगर मिल जाती है तो आपके उसी में नज़दीक में आपको ड्यूटी मिल जाए। कहीं ऐसा ना हो कि कोई बच्चा जैसे मान लीजिए रेवाड़ी महेंद्रगढ़ का है और वो दूर की ब्रांच भर देता है, जैसे पंचकुला वाली है, एससी फाइनेंस है, स्टेट सीट्स वाली है, तो वहीं पे आपकी नौकरी रहेगी, इस बात का ध्यान रखने का। इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।